हाइड्रोजन गैस यहाँ पर फॉर्म हो गई है। ये हाइड्रोजन गैस इस ग्लास ट्यूब से एंटर करेगी। अब देखिए हाइड्रोजन गैस तो बन चुकी है, ये तो हमारा टॉपिक वैसे कंप्लीट हो गया है, लेकिन अगर आप इसकी प्रेजेंस को चेक करना चाहते हैं तो एनसीईआरटी में ही एक और क्वेश्चन है पॉप साउंड, है ना, कि पॉप साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है। हेलो क्लास टेंथ, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल ScienceWorld. आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ की केमिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर है, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। इस चैप्टर में वैसे तो देखा जाए तो बहुत सारी एक्टिविटी हैं, उनमें से एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी नंबर 1.3 को हम आज की वीडियो में एक्सप्लेन करने वाले हैं। इसका जो टॉपिक बनता है वो है formation of hydrogen gas by action of sulphuric acid. Sulphuric acid का फार्मूला क्या होता है? एच टू एस ओ फोर, ठीक है। हाइड्रोजन सल्फेट इसका केमिकल नेम है। तो हाइड्रोजन सल्फेट जब जिंक पर एक्शन करता है तो क्या एक्सपेरिमेंट, क्या एक्टिविटी हम देख सकते हैं, क्या प्रोडक्ट बनता है, तो ये सारी चीज़ें हम आज के वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का टॉपिक एक्टिविटी नंबर 1.3। देखिए इसके लिए हमें एक छोटा सा डायग्राम ड्रॉ करना होगा। सबसे पहले आप एक कॉनिकल फ्लास्क बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से एक रबर कॉर्क लगाएंगे जो बैरियर का काम करती है। इस कॉर्क में एक इस तरीके से ग्लास की ट्यूब लगी होगी, ठीक है। कॉर्क और इसमें जो ग्लास की ट्यूब है उसको अरेंज करने से पहले आपको क्या करना होगा, जिंक के ग्रेन्यूल डालेंगे आप। क्या डालेंगे कॉनिकल फ्लास्क में? जिंक ग्रेन्यूल, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर ग्रेन्यूल मतलब होता है दानेदार स्ट्रक्चर, ठीक है, सिंपल। जिंक ग्रेन्यूल के साथ आपको ऐड करना होगा कॉनिकल फ्लास्क के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। क्या क्या चीज़ हमने इसमें ऐड की है उसको लिख लेते हैं। एच टू एस ओ फोर मतलब सल्फ्यूरिक एसिड। ये जो ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर है ये है जिंक। जिंक जिसका फार्मूला होता है Z N, Z capital N small. Sulphuric acid जिसको आप हाइड्रोजन सल्फेट भी बोल सकते हैं। सल्फेट के लिए सिंबल क्या होता है? एस ओ फोर और हाइड्रोजन के लिए एच, तो H two S O four. Sulphate की वैलेंसी टू होती है इसलिए एच के नीचे टू लगाया जाता है। तो जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड को आप एक कॉनिकल फ्लास्क में डालेंगे और होता क्या है, जब ये सल्फ्यूरिक एसिड जिंक पर एक्शन करता है, देखिए यही चीज़ हमारा टॉपिक है कि भाई formation of hydrogen gas by action of, जब सल्फ्यूरिक एसिड एक्शन करता है जिंक पर, मतलब जिंक जब रिएक्शन करेगा सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो उनके बीच में क्या चलता है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन चलती है। जिंक जो होता है हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव होता है, वो हाइड्रोजन को हटा देता है और सल्फेट के साथ खुद जुड़ जाता है। अगर इसकी रिएक्शन की बात की जाए तो आप यहाँ पर इस तरीके से लिख सकते हैं, H two S O four plus zinc, और आगे क्या प्रोड्यूस करता है ये? Zinc sulphate, Z N S O four plus hydrogen gas. पर ये तो एक केमिकल रिएक्शन हुई। एक्चुअल में कैसे एक्सपेरिमेंट होता है ये? सबसे पहले तो आप एक फ्लास्क लेते हैं, कॉनिकल फ्लास्क लेंगे, उसके अंदर सल्फ्यूरिक एसिड और जिंक को ऐड कर देंगे। जिंक जो होता है वो ग्रेन्युलर फॉर्म में होता है, इसलिए क्या बोलते हैं इसको? जिंक ग्रेन्यूल्स। पूरा नाम लिख लेते हैं इसका, ठीक है। अब जब इनके बीच में रिएक्शन चलेगी रिएक्टिविटी के बेस पे, जैसे मैंने आपको अभी समझाया कि भाई जिंक जो होता है ज़्यादा रिएक्टिव होता है, वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देता है, ठीक है, और खुद सल्फेट के साथ जुड़ जाता है और जिंक सल्फेट प्रोडक्ट तैयार हो जाएगा। साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। हाइड्रोजन गैस जो रिलीज हो रही है उसके लिए आप ऐसे एरो डाल सकते हैं, ठीक है, क्लियर। अब होगा क्या, जैसे ही हाइड्रोजन गैस यहाँ पर बनना स्टार्ट होगी इस तरीके से, गैसेस डायटोमिक होती हैं इसलिए हम सिंबल लिख देंगे कि हाइड्रोजन गैस यहाँ पर फॉर्म हो गई है। ये हाइड्रोजन गैस इस ग्लास ट्यूब से एंटर करेगी। अब देखिए हाइड्रोजन गैस तो बन चुकी है, ये तो हमारा टॉपिक वैसे कंप्लीट हो गया है, लेकिन अगर आप इसकी प्रेजेंस को चेक करना चाहते हैं तो एनसीईआरटी में ही एक और क्वेश्चन है, पॉप साउंड, है ना, कि पॉप साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, तो वो टॉपिक भी इसी से जुड़ जाता है। देखिए अब किस तरीके से ये जो ग्लास ट्यूब है इसको आप एक डिलीवर ट्यूब से कनेक्ट कर देंगे और उससे पहले यहाँ पर साइड में एक बीकर बनाएंगे, कोई भी कंटेनर हो सकता है, उसमें थोड़ा सा सोप सॉल्यूशन ऐड करेंगे आप, ठीक है, और इस वाले साइड को थोड़ा छोटा रखिए। अब आपको क्या करना है, इस ग्लास ट्यूब को एक एक्स्ट्रा ट्यूब जिसको डिलीवर ट्यूब भी कहा जाता है उससे कनेक्ट करेंगे। होता क्या है, ये जो डिलीवर ट्यूब है ये एंटर करती है किसमें, सोप सॉल्यूशन के अंदर। जैसे जैसे हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी वो हाइड्रोजन गैस इस डिलीवर ट्यूब के जरिए प्रोसीड करेगी, देखिए इस डायरेक्शन में, और सोप सॉल्यूशन में एंटर करेगी। तो जैसे ही हाइड्रोजन गैस एंटर करती है ना सोप सॉल्यूशन में, तो वहां पर इस तरीके के बबल्स बनने स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। और इन बबल्स में क्या ट्रैप किया हुआ है, हाइड्रोजन गैस, ठीक है। तो ये जो हाइड्रोजन गैस के बबल हैं, जैसे ही आप इनके पास कोई भी कैंडल लेकर आते हैं, देखिए कैंडल बना देते हैं छोटी सी इस तरीके से, तो जैसे ही इन बबल्स का कांटेक्ट बनता है ना, हाइड्रोजन गैस के बबल का कांटेक्ट बनता है बर्निंग कैंडल के साथ, जलती हुई मोमबत्ती के साथ, तो ये बबल्स फट जाते हैं और कैसा साउंड आता है, पॉप साउंड।
ठीक है, क्लियर। तो इस तरीके से आप पॉप साउंड का जो टॉपिक है वो भी इस एक्टिविटी के जरिए समझ सकते हैं। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखिए हमारा जो टॉपिक है वो एनसीईआरटी में बहुत सारी एक्टिविटी है, उनमें से एक एक्टिविटी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिस पर बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है, एक्टिविटी नंबर 1.3। इस एक्टिविटी के जरिए जो आपको समझाया जा रहा है वो टारगेट क्या है कि भाई जिंक जो होता है ग्रेन्युलर फॉर्म में जब सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो रिएक्टिविटी के बेसिस पर, क्योंकि जिंक ज़्यादा रिएक्टिव होता है हाइड्रोजन से, तो हाइड्रोजन को वो डिस्प्लेस कर देता है सल्फ्यूरिक एसिड में से। तो सल्फेट से जब हाइड्रोजन हट जाएगा और जिंक खुद जुड़ जाएगा तो प्रोडक्ट में आप क्या देखेंगे, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। और यही है हमारा topic formation of hydrogen gas. लेकिन ये हाइड्रोजन गैस कब बनी? जब जिंक ने डिस्प्लेस किया किसको, सल्फ्यूरिक एसिड में से हाइड्रोजन को। तो जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड की रिएक्टिविटी की वजह से हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है और उस हाइड्रोजन गैस को जब आप डिलीवर ट्यूब की मदद से किसी सॉफ्ट सॉल्यूशन से पास आउट करते हैं तो वहाँ पर जो बबल्स बनते हैं उन बबल्स के पास अगर आप किसी जलती हुई मोमबत्ती को लाते हैं तो वहाँ वो बबल्स जब फटते हैं तो क्या साउंड आता है, पॉप साउंड आता है, सिंपल। और ये जो रिएक्शन चल रही है सल्फ्यूरिक एसिड और जिंक की, तो ये क्या है, एक सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो आई थिंक आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्लास टेंथ की एनसीईआरटी का जो फर्स्ट चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उस चैप्टर की जो एक्टिविटी है 1.3, कि क्या वो आपको पूरी तरह से क्लियर है या अभी भी कुछ डाउट है। कुछ भी आपको डाउट लगता है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जुड़े रहिए ScienceWorld चैनल से, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में साइंस के एक नए टॉपिक के साथ। वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।